हेलो योग साथियों, Krishna Astra Yoga में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Krishna Astra Yoga आपके सपनों को साकार करने एवं आपके लक्ष्य को पूरा करने में काफ़ी मदद करने वाला है। Krishna Astra Yoga को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज हम बात करने वाले हैं पेपर टू योग से रिलेटिव है, उसमें क्या दिया हुआ है, swami sivananda saraswati जी के बारे में आज हम बातें करेंगे। लेक्चर टू द पॉइंट होगा, आपको ज़्यादा बढ़ा चढ़ा की बातें नहीं बताई जाएंगी, सिर्फ वही चीज़ें आपको बताई जाएंगी जो एग्जाम में आने की संभावनाएं बनती हैं। तो हमारा टारगेट होने वाला है आपको नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करना है। Krishna Astra Yoga का ध्येय सूत्र है उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरानि बोधत। उठो, जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक आपको बिल्कुल भी रुकना नहीं है। परिस्थितियां कैसी भी हो, स्ट्रगल कितना भी करना पड़े, आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है। सिर्फ आपको अपने प्रति अलर्ट रहना है और आपको संघर्ष करते जाना है। यदि थोड़ा सा आपके संघर्ष में कमी होगी, आपके स्टडी में थोड़ी बहुत भी लापरवाही होगी, तो सफलताएं आपको कभी भी नहीं मिलेंगी। आपको हमेशा याद रखना है कि आपके बैकबोन आपके माता-पिता हैं, तो हमें अपने माता-पिता के सपनों को पूरा करना है। साथ ही साथ हमें योग के पताका को पूरे विश्व में फैलाना है। इसी के साथ अब हम बात करने वाले हैं, यहाँ पे पेपर वन और पेपर टू की तैयारी करवाई जाएगी। साथ ही साथ आपको वीकली मॉक टेस्ट मिलेंगे जो कि आपको बहुत बार मिल चुके होंगे यदि आपने टेलीग्राम चैनल को हमारे ज्वाइन किया होगा तो। आपको P Y Q Kumar Bharat sir और तलवीर सर के बनाए हुए आपको हम प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ आपको अपने स्टडी के लिए, अपने फ्यूचर के लिए आपको वन आवर देने होंगे। यहाँ पे लेक्चर होने वाले हैं टू द पॉइंट, बिल्कुल भी बढ़ा चढ़ा की बातें नहीं बताई जाएंगी, जैसा कि मैंने आपको पहले ही अवगत करा दिया है। Happy learning any time anywhere. यदि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें बेझिझक होकर के फ़ोन कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं swami sivananda saraswati जी के बारे में। कौन-कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, कौन-कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण नहीं हैं, उन सब चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे। तो स्वामी शिवानंद जी के बचपन का नाम कुप्पू स्वामी था। इनका जन्म तमिलनाडु के पट्टामडाई में आठ सितंबर अठारह सौ सतासी ईस्वी को हुआ था। इनके पिता का नाम पी एस वेंगा ईयर था, माता पार्वती अम्बा थी। इनके गुरु जो थे उनका नाम था विश्वानंद सरस्वती। इन्होंने दो महत्वपूर्ण काम किए थे, जो था दिव्य जीवन संघ, यानी जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं डिवाइन लाइफ सोसाइटी, जिसकी स्थापना इन्होंने उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में किया। और साथ साथ इन्होंने योग वेदांत फॉरेस्ट अकादमी की स्थापना की, कब की? उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में।
यदि क्वेश्चन में आपके सामने पूछ दे कि swami sivananda saraswati जी का जन्म कब हुआ था, तो आपको याद रखना है कि 8 सितंबर अठारह सौ सत्तासी ईस्वी को कहाँ पे हुआ था? तमिलनाडु में हुआ था। डिवाइन लाइफ सोसाइटी की स्थापना किसने की? आपके सामने हो विवेकानंद, महेश योगी, स्वामी शिवानंद और बहुत सारे ऑप्शन में दिया हो तो आप कौन से ऑप्शन को चूज करोगे? आपको ऑप्शन को चूज करना होगा स्वामी शिवानंद। और इन्होंने 19 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को ऑल वर्ल्ड साधु फेडरेशन की भी स्थापना की। अब हम बात करने वाले हैं कि इनकी प्रमुख पुस्तकें कौन-कौन सी थी, जो कि बहुत ही ज़रूरी है आपको इस बुक, आ, इन सब बुकों के नाम को याद कर लेना होगा। तो पहली बुक है इनकी थॉट्स पावर, यानी आप जैसा सोचते हो वैसे आप बनते जाते हो। आपके सोचने की इतनी पावर होती है कि आप जो चाहो वो कर सकते हो, बस आपके अंदर सकारात्मक विचार होना चाहिए। Easy path to God and realization, Brahmacharya is life and sensuality is death, yoga in daily life, japa yoga, mind its mysterious control, the Bhagavad Gita. और इन्होंने साथ ही साथ कंसंट्रेशन एंड मेडिटेशन पर भी बुक लिखी, bliss divine, Kundalini yoga, the science of pranayama, science के बेनिफिट क्या है, इसके एनाटॉमी फिजियोलॉजी क्या है, इन सब चीज़ों पे इन्होंने काफ़ी बात की। तंत्र योगा, नाद योगा एंड क्रिया योग पर भी इन्होंने बात की और इन्होंने योग आसनों पे काफ़ी फोकस किया, यानी कि इन्होंने आप, इन्होंने अपने बुक में फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअलिटी को लेकर के काफ़ी अच्छी चीज़ें और काफ़ी एक्सप्लेनेशन दिया। तो अब हम बात करने वाले हैं कि swami sivananda saraswati जी के प्रमुख शिष्य कौन थे, फेमस डिसाइपल कौन थे। तो पहले इनके डिसाइपल थे वो है स्वामी चिन्मयानंद, जिन्होंने चिन्मय मिशन की स्थापना की थी। स्वामी ज्योतिर्मयानंद, इन्होंने योग रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की, कहाँ पे की थी? इन्होंने अमेरिका में की। स्वामी सत्यानंद सरस्वती, जिन्होंने बिहार योग विद्यालय की स्थापना की, जो कि अभी भी प्रेजेंट में है, कहाँ पे है? मुंगेर बिहार में है। साथ ही साथ इन्होंने स्वामी संतानंद जी, आ, इनके शिष्य हुआ करते थे, इन्होंने ललित कलाओं की स्थापना की, जो कि कहाँ पे किया? मलेशिया और सिंगापुर में किया। अब हम बात करते हैं जो कि लास्ट होने वाला है आपका, स्वामी शिवानंद राधा, इन्होंने कनाडा में यशोधरा आश्रम की स्थापना की।
इसी के साथ Krishna Astra Yoga में आपका बहुत बहुत स्वागत है और फ्यूचर में भी आपका स्वागत रहेगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी स्टडी को सुचारू रूप से करते रहिए। इसी के साथ जय श्री राम। Thanks for.